अंचितनी तेजी से डिजीटल दुन्या की और बढ़ रहे है ठीक उतनी ही तेजी से साइबर अपरात की संक्या में भी फृद्धी हो रहे है जिस कती से तक्निकी ने उन्निती की है उसी कती से मनुश्य की इंटरनेट पर निर्भरता भी बढ़ गई है एक और जहां इंटरन में इंसान सोच सकता है उस तक उसकी पहुच इंटरनेट के माध्यम से हो सकती है जैसे कि सोशल नेटवर्किंग, ओनलाइन शॉपिंग, डेटा स्टोर करना, गेमिंग, ओनलाइन स्टेडी, ओनलाइन जॉब इत्यादी आज के समय में इंटरनेट का उपयूग लगभग हर इंटरनेट के विकास और इसके संबंदित लाभों के साथ साइबर अपरादों की अवधारना भी विक्सित हुई, जिसके बारे में जंचाकरुती हो इस उद्दीशी से साइबर क्राइम ऑफिस की और से समिनार का आयोचिन किया गया, इस संदर्ब में पलिस निरिक्षिक अशुक बागुल ने अधिक जानकारी साचा की वो इतने नए है और इतने अलग-अलग धंसे उसमें टेक्नोलाजी का, अलग-अलग सॉप्ट्वेर्स का, अलग-अलग अप्स का इस्तेमाल होता है, तो एक आम जंता जिनको की इतना इन सब बातों के बारे में पता नहीं होता है, इस वेरी मुच लाइकली की वो लोग इ के शिकार हो चुके हो रहे हैं, कभी-कभी हर कोई पुलिस में कंपलेंट नहीं करता है, विकॉज अफ डिफरेंट रिजन्स, तो मेरी जंता को रिक्वेस्ट है आपके माध्यम से, कि अगर साइबर क्राइम को साइड अंग से कंट्रोल करना है, तो समाज ने, मीडिया ने, और पुलिस ने, जुड़ी शेरी ने, सभी ने मिलके, इकट्टा होके, इन साइबर क्राइम के किलाब कारवाई करना ज़रुवी है, और इसमें सबसे इंपोर्टन बात है, कि आपका इंफॉर्मेशन लेवल बढ़ाना, आपका नौलेज बढ़ाना, आपका आवेरनेस इनके मायक जर्शन में, नाकपूर शिटी पूलिस, साइबर पूलिस की तरफ से अभी तक, सिफ विधर में नहीं, नाकपूर में नहीं, महाराश में बलके पूरी देश में नहीं, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा वेबिनार्स हम ले चुके हैं वरतवान में भारत की बड़ी आबादी सोशल नेटवर्गिंग साइट का उपयोग करती है भारत में सोशल नेटवर्गिंग साइट के उपयोग की प्रती लोगों में जानकारी का अभाव है इसके साथ ही अधिकतर सोशल नेटवर्किंग साइट्स के सर्वर विदेश में है जसे भारत में साइबर अपराद खटित होने की स्थिती में इनकी जड़ तक पहुचपाना कटिन होता है हाला कि अगर सावधानी बरती गई तो जो साइबर अपराद होते हैं उनमें निश्यत ही कमी आएगी क्यमरा पोसन माइकल के साथ तुशा हटवार बीस्यन न्यूस नाटपूर